अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, एक बार फिर आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे वेलकम है और उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आई होप कि आप सबको मेरी पिछली videos पसंद आई होंगी और आज जो वीडियो मैं आपके लिए लाया हूँ वो बहुत हेल्पफुल है और इससे आपको बहुत बेनिफिट भी मिलेगा। वीडियो के बारे में तो आप सबको टाइटल देखकर ही पता चल गया होगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारे नए videos के बारे में पता चल सके। तो गाइज़ आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने फ़ोन की storage कैसे बढ़ा सकते हो, या फिर अगर आपके फ़ोन में जो स्पेस है वो बहुत कम रह गई है तो वो आप कैसे फ्री कर सकते हो वो मैं आपको बताऊंगा, वो भी बिना अपनी इंपॉर्टेंट फाइल्स डिलीट किए। तो उसके लिए करना क्या होगा, आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, उसका नाम है storage ऑर्गेनाइज़र। तो ये रही वो एप्लीकेशन। आपको इस एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है अपने फ़ोन में एंड इससे आप सब कुछ कर सकते हो। लाइकवाइज देखिए आप यहाँ पे मैंने इसको ओपन किया तो यहाँ पे स्कैन फॉर डुप्लीकेट फाइल्स, आप अपने फ़ोन से डुप्लीकेट फाइल्स डिलीट कर सकते हो, एम्प्टी फाइल्स या फोल्डर्स डिलीट कर सकते हो, स्कैन फॉर थंबनेल्स, आप थंबनेल्स डिलीट कर सकते हो। ये थंबनेल्स बहुत ज़्यादा स्पेस लेती है, आप लोगों को शायद पता नहीं होगा बट ये बहुत ज़्यादा स्पेस लेती है। स्कैन फॉर करप्टेड इमेज या photos, scan for corrupted music audio files, scan for corrupted video files, scan for corrupted APK files. आप देखिए यहाँ पे इतने सारे ऑप्शंस मिल रहे हैं, आप इनमें से किसी पे भी क्लिक करेंगे तो आपको बहुत स्पेस फ्री हो जाएगा। तो मैं हम मैं यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखा देता हूँ। तो हम यहाँ पे देखेंगे स्कैन फॉर डुप्लीकेट फाइल्स या फिर scan for empty files and folders, यहाँ पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ऊपर आपको ये वाला आइकन दिखेगा ऊपर राइट कॉर्नर में, तो उस पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे सिलेक्ट का ऑप्शन है तो सिलेक्ट करना है और फिर next, then start scan. Start scan करते ही स्कैनिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो जब तक ये स्कैनिंग कंप्लीट हो जाएगी तब तक मैं आपको ये प्ले स्टोर पे ये एप्लीकेशन दिखाऊंगा। तो सीधा चलते हैं प्ले स्टोर की तरफ। अगर आप ये प्ले स्टोर से डाउनलोड करेंगे तो आपको पेड मिलेगी दो सौ नब्बे रुपये में। तो प्ले स्टोर से आप डाउनलोड मत कीजिए क्योंकि आपको वहाँ पे टू नाइन्टी रुपीज़ पे करने होंगे। मैं आपको एक लिंक दे दूंगा जहाँ से आप इसको फ्रीली डाउनलोड कर सकते हो। अब देखिए वन पॉइंट वन एम बी की फ़ाइल है तो ज़्यादा स्पेस नहीं है, ईज़िली आप इसको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हो। ज़्यादा रैम भी नहीं लेगी तो बहुत लाइट वेट है। आप देख चुके होंगे कि इस एप्लीकेशन का साइज़ कितना है, बट काम बहुत बड़ा है। तो लिंक मैं आपको दे दूंगा, वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, फ्रीली आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो। तो मैंने ऑलरेडी एक स्कैन लगा के रखा था तो वो कंप्लीट हो चुका है। तो दूसरा वाला स्कैन है वो अभी जारी है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ पहला वाला स्कैन जो है उससे आप कैसे डिलीट कर सकते हो फाइल्स। तो सीधा इस पर क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पे थंबनेल की कितने फाइल्स यहाँ पे है और ये बहुत ज़्यादा स्पेस लेती थी मेरे फ़ोन में। तो मैं इन सबको सिलेक्ट करूँगा, ऊपर यहाँ पे सिलेक्ट ऑल का ऑप्शन है तो इन सबको सिलेक्ट करना है।
तो आप देख ही रहे होंगे यहाँ पे 29 M B, twenty seven M B, thirty three, twenty nine, twenty seven, ये इतनी एम बीज़ की फ़ाइल्स ये बहुत बहुत ज़्यादा स्पेस लेती है फ़ोन में। एटलीस्ट मेरे फ़ोन में ये तीन चार जी बीज़ का डेटा होगा, बट मेरे किसी काम का नहीं, ये टोटल वेस्ट है, आपके फ़ोन को बहुत स्लो कर देता है। तो इन सबको डिलीट कर दें, दैट्स द बेस्ट। तो यहाँ पे डिलीट कर कर दूंगा मैं इन सबको, यस। और देखिए आप यहाँ पे डिलीट हो रही है फाइल्स, टोटल 93 फाइल्स। तो देखिए कितनी स्पेस ली होगी आप आपके हिसाब से इन फाइल्स ने। तो यहाँ पे अभी मैंने किया था एक और स्कैन, तो उसको उसको भी देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए ये फ्री फोल्डर्स हैं, सॉरी एम्प्टी फोल्डर्स है जिनमें कोई फाइल नहीं है, टोटल वेस्ट। पांच फोल्डर ऐसे जो कि एम्प्टी है, मैंने ऑलरेडी डाउन डिलीट किए थे बहुत, तो अब फिर से जमा हो चुके हैं, तो इनको भी डिलीट कर डिलीट कर देते हैं। तो देखिए कितना इजी है। तो यहाँ पे देखिए इतने अच्छे अच्छे फीचर्स आपको मिल रहे हैं एंड विदाउट इवन पेइंग, आपको पे करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं आपको फ्री वाला लिंक दे दूँगा। तो अगर आपको आपका फ़ोन भी बहुत लैग हो रहा है या आपके फ़ोन की स्टोरेज बहुत कम है, वो आप इससे बढ़ा सकते हो। आई होप कि इस एप्लीकेशन की इस हेल्प से आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा, आपका फ़ोन स्मूथली चलेगा। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो ज़रूर लाइक करें एंड शेयर करें। और फिर से एक बार फिर से अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियोस के बारे में पता चल सके। Thank you.